नमस्कार आप देख रहें बिहारी नियूज और मैं हूँ यती आपके साथ बिहार में जमीन खरीदना कोई आसान बात नहीं है भले ही बिहार रोजगार को लेके पीछे है यहाँ नौकरी की अफसर भले ही कम है पर जमीन के दामों में कोई कमी नहीं दिखती अनिराजों की अपेक्षा में बिहार में जमीनों की कीमत अधिक है यहाँ लोग यही कोशिश में लगे रहते हैं कि जादा से जादा जमीन खरीदें ताकि आने वाले समय में वे उनके लिए सहारा बन सके वहीं बात की जाए जमीन के दामों की तो जमीन के साथ साथ यहां एक चीज और थी जो लोगों को काफी परिशान किया करती थी वो थी स्टैम्प शुल्क के साथ निवंधन शुल्क जिसको लेकर सरकार ने जमीन की लागत को कम करने के लिए एक बहुत बड़ा फैसला लिया है सरकार दुआरा स्टैम्प शुल्क के साथ निमंधन शुल्क को माफ कर दिया गया है सस्ती जमीन को उपलब्द कराने के लिए राजसरकार ने एक बहुत बड़ा फैसला लिया इसी के सांथ सरकार दुआरा फीको को भी शुरुवात करवाया जा रहा है जो की हाजीपुर, समस्तिपुर, भागलपुर, सिवान के साथ नवादा के कुछ आचलो में लागू होगी इसके बाद इसे पूरे बिहार में लगबग 534 लागों में लागू करवाया जाएगा राजस्वयवं भूमी सुधार मंत्री आलोक कुमार महता ने वरी अधिकारियों के साथ विचार विमर्ष किया जिसके बाद उन्होंने अधिकारियों को ये सुनिचित करने का निर्देश दिया है कि अगर सही वज़े से दाखिल खारिज में किसी मामले में अस्विक्रिती करना आवश्यक हो तो उसके बारे में विस्तार से और लिखित में जानकारी दी जाएए इसी के साथ उन्होंने ये भी कहा कि जरूरी दस्तावेज उपलब्द कराने के लिए एक आवेदन के लिए हर किसी को मौका दिया जाएगा ओनलाइन दाखिल खारिज के मामलों में अचल कर्मियों की मनमानी काफी बढ़ती हुई दिखी जिसको ध्यान में रखते हुए अं उनका निप्टारा पहला करना अचल कर्मियों के लिए अनिवारे होगा और अधिकारियां इस पे विपरीत पाएगे तो उनके खिलाफ जल से जल करवाई की जाएगी इसी के साथ अचल अधिकारी राजस्वक करमचारी और डाटा इंट्री ऑपरेटर्स जैसे अचल कर्मी म्यूटेशन के मामले पीक एंड चूज नहीं कर पाएंगे साथ ही जिन गरीबों के पास अपने लिए बास के लिए जमीन उपलब्द नहीं है उन्हें भी जमीन उपलब्द करवाया जाएगा अगर उस गाउं में जमीन नहीं होगी तो उन्हें जमीन खरीद कर दी वहीं क्रे नीती के तैत निर्धारित साथ हजार की सीमा को बढ़ागर दोगुना करने को लेकर सरकार द्वारा वीचार भी किया जा रहा है फिलाल इस खबर में इतना ही धन्यवाद